दोस्तों, यह वीडियो सड़क की आत्मकथा पर है, जिस सड़क का उपयोग आप प्रतिदिन अपने जीवन में करते हो। सड़क हमें एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाती है और हमेशा अपना काम पूरी ईमानदारी से करती है। मैं सड़क हूँ, जिसे आप अपने बचपन से देखते आए होंगे और मेरे परिचय से भी भली भांति अवगत होंगे। मैं अपना काम पूरी निष्ठा से करती हूँ और अपनी पूरी ज़िंदगी मनुष्य के उद्धार हेतु लगा देती हूँ। मैं प्रत्येक दिन 24 घंटे कार्य करती हूँ, जिसके कारण ही मनुष्य एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँच पाता है। वह अपने प्रतिदिन की ज़िंदगी में मेरा उपयोग करता है, परंतु उन्हीं मनुष्यों में से कुछ मनुष्य मुझ पर चलते चलते थूकते भी हैं। जो लोग अपने मुंह में कुछ खा या चबा रहे होते हैं, अधिकतर वे ही ऐसा कार्य करते हैं। मुझे यह देखकर बड़ा दुख होता है कि जिन लोगों को मैं उनके गंतव्य स्थान तक पहुंचा रही हूं, उन्हीं में से कुछ लोग मुझ पर थूक कर मुझे गंदा कर रहे हैं। कुछ लोग मुझ पर प्लास्टिक की बोतल, चिप्स के पैकेट, पॉलीथीन आदि चीज़ें फेंक कर चले जाते हैं। मैं इस प्रकार के लोगों से यही कहना चाहती हूँ कि यदि वे इस प्रकार की कोई भी चीज़ फेंकना चाहते हैं तो कूड़ेदान में ही फेंकें, मुझ पर नहीं। इसके अतिरिक्त कुछ लोग जो वाहन चला रहे होते हैं, उनमें भी कुछ लोग अपने गंतव्य स्थान तक शीघ्रता से पहुंचने के चक्कर में नियमों की अनदेखी करते हैं। इस प्रकार के दृश्य को देखकर भी मुझे अत्यंत दुख होता है। इस प्रकार के लोगों को मैं यह बताना चाहती हूँ कि ये नियम उनकी सुरक्षा हेतु ही बनाए गए हैं, अतः वे नियमों का पालन करें और अपने गंतव्य तक शीघ्र पहुँचने की जल्दबाजी न करें। रात के समय मेरा उपयोग मनुष्य द्वारा बहुत कम होता है, जिसके कारण दूर दूर तक सन्नाटा छा जाता है। कभी कभी सिर्फ कुत्तों के भौंकने की आवाज़ सुनाई देती है। इस समय यह सोचती हूँ कि कब सुबह होगी और लोग मेरा उपयोग करेंगे। जब लोग मेरा उपयोग करते हैं तो मुझे अत्यंत प्रसन्नता होती है कि मैं किसी की सहायता करके उसे उसके गंतव्य तक पहुंचा रही हूँ। अंत में मैं यही कहना चाहती हूँ कि मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली मानती हूँ, क्योंकि मैं अपना संपूर्ण जीवन दूसरों की भलाई हेतु समर्पित कर देती हूँ। मुझे इस बात का तनिक भी घमंड नहीं है, परंतु गर्व जरूर है। धन्यवाद।